सो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आई होप आप लोग की प्रिपरेशन अच्छे से चल रही होगी। तो दोस्तों, हमारी ये percentage ऑफ Profit & Loss जो मिक्स क्वेश्चन हमने सीरीज़ चालू की है, उसकी क्लास नंबर फाइव है। आई होप आप लोगों ने चार क्लासेस देख ली होंगी। अगर आप नहीं देखे हैं तो आप Playlist में जाकर आप दे सकते हैं, बाकी मैं लिंक भी दे दूँगा उन क्लासेस का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना यार, और एक लाइक ज़रूर करना अगर वीडियो अच्छी लगी, और कमेंट में करना कि यार कैसा लगा आपको ये क्वेश्चन, कैसे लगे। दोस्तों क्वेश्चन का जो लेवल रहेगा बहुत ही अच्छा है, जो आपके रिसेंट एग्जाम में पूछे जा रहे हैं question, S S C like S S C G D हो गया, एम टी एस हो गया। मैं अभी फिर इसमें जो दो, दोस्तों इंक्लूड करूँगा, जो अभी दिल्ली पुलिस HCM का पेपर हुआ था उसको भी मैं इंक्लूड करूँगा आने वाले क्लासेस में। तो आप दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके रखना। और कई सारे अपने दोस्तों का डिमांड आ रहा था कि, कि इंग्लिश में भी हमें क्वेश्चन चाहिए, तो मैंने अपनी तरफ से ट्राई किया है इंग्लिश और हिंदी दोनों में कंबाइन का। सो यार मेहनत तो थोड़ा लगी है, बट मैंने सोचा यार दोनों क्यों ना हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही क्वेश्चन को प्रोवाइड किया जाए। सो यार लाइक ज़रूर करना है वीडियो को, और कमेंट में बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को बिना देरी किए हुए। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहना। जैसा कि मैंने जब percentage की पहली क्लास आपको बताया था, पढ़ाया था, तो उसमें मैंने पहले ही आपको एक फ्रैक्शन बताया था कि आप ये याद रखना, क्योंकि आगे चल के ये अपन की क्लासेस में बहुत काम आएँगी। सो दोस्तों एक बार मैं रिपीट करता हूँ, आई होप आप लोगों ने भी इन percentage वैल्यू को अच्छी तरीके से याद कर लिया होगा। तो दोस्तों मेरे साथ आप लोग भी रिपीट करना। जैसे अगर कहीं लिखा अपन को लिखता है, दिखता है पचास परसेंट, तो पचास परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है, वन बाई टू। और इसका अपोजिट भी होता है, जैसे मेरे को कहीं लिखा वन बाई टू, अब इसको percentage में बोल बदलना है तो वन बाई टू हमको अगर पता है तो पचास परसेंट होगा। जैसे अगर कहीं लिखा है वन बाई थ्री, बोले कि वन बाई थ्री का percentage कितना होगा दोस्तों, तो percentage का मतलब हंड्रेड होता है, लेकिन अगर इसको सॉल्व करोगे तो थोड़ा जल्दी टाइम थोड़ा ज़्यादा लग जाएगा। तो अपन को अगर मालूम है कि वन बाई थ्री का मतलब कितना परसेंट होता है, तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट, तो आपको दोनों तरीके से ही मालूम होना चाहिए। जैसे तैंतीस सही एक बटे तीन परसेंट ये तो मालूम होना चाहिए, percentage वैल्यू है, इसका फ्रैक्शन कितना होता है वन बाई थ्री। लेकिन अगर कहीं आपको वन बाई थ्री दिखे ना तो आपके दिमाग में सीधे क्लिक होना चाहिए कि इसका percentage वैल्यू कितना होता है, तैंतीस सही एक बटे तीन percentage. सो नेक्स्ट बात करते हैं, जैसे पच्चीस परसेंट अगर कहीं लिखा है तो उसका कितना हो जाएगा one by four, one by four कहीं लिखा है तो उसका percentage वैल्यू कितना हो जाएगा पच्चीस परसेंट। बीस परसेंट कहीं लिखा है तो one by five, one by five कहीं लिखा है तो बीस परसेंट। ये फ्रैक्शन वैल्यू बहुत इंपॉर्टेंट होती है। और ये आठ नंबर वाली, ये क्योंकि दोस्तों अधिकतर एग्जाम में इन फ्रैक्शन से क्वेश्चन आते हैं। जैसे सोलह सही दो बटे तीन परसेंट है तो इसका फ्रैक्शन वैल्यू कितना हो जाएगा, सोलह सही दो बटे तीन का फ्रैक्शन कितना हो जाएगा वन बाई सिक्स। और कहीं अपन को वन बाई सिक्स दिखे और बोले कि इसका percentage कितना होगा, तो अगर इसका percentage अपन निकालेंगे तो थोड़ा टाइम तो लगेगा ही। तो वन बाई सिक्स हमें मालूम है, तो हमें अगर याद है सोलह सही दो बटे तीन परसेंट।
अगर चौदह सही दो बटे और सोलह सही दो बटे तीन परसेंट को कभी डेसिमल में पूछ लेता है, sixteen point six six percent का भी कितना हो जाता है, वन बाई सिक्स। नेक्स्ट बात करते हैं, जैसे चौदह सही दो बटे सात परसेंट तो कितना हो जाता है, वन बाई सेवन। जैसे साढ़े बारह परसेंट और बारह एक सही एक बटे दो परसेंट, अगर ये कहीं लिखा में तो इसका मतलब क्या हो जाता है, वन बाई एट हो जाता है। अगर कहीं वन बाई एट लिखे तो इसका मतलब साढ़े बारह परसेंट। ग्यारह सही एक बटे नौ का फ्रैक्शन कितना होता है, एक बटे नौ। नौ सही एक बटे ग्यारह का फ्रैक्शन कितना हो जाता है, एक बटे ग्यारह। तो आई होप आप लोगों ने अच्छी तरीके से याद कर लिया होगा। चलिए आज के क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों में कंबाइन किया है। आई होप आप लोगों को पसंद ज़रूर आएगा यार। बहुत सारे अपन के इंग्लिश वाले दोस्त बोल रहे थे कि इंग्लिश में भी क्वेश्चन लाइए, तो मैंने अपनी तरफ से ट्राई किया है। अगर अच्छा लगे तो यार एक लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। और वीडियो को लास्ट तक ज़रूर बने रहे दोस्तों, क्योंकि इससे जो कंपटीशन का लेवल है ना दोस्तों बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। क्योंकि अभी तक S C M, C R P F, S C M में लगभग नौ से दस लाख समथिंग फॉर्म अप्लाई हो चुके हैं, अभी और अप्लाई होंगे तो लगभग आपके तेरह चौदह लाख फॉर्म आपके अप्लाई होने के चांसेस हैं। इससे अधिक भी हो सकते हैं, कम तो नहीं होंगे। सो आप देख सकते हो वैकेंसी कितनी है S C M and S I में, लगभग चौदह सौ कुछ वैकेंसी है। तो कंपटीशन तो रहेगा यार, तो रिटर्न के हिसाब से ही मेरिट बनेगी, तो आपको तो रिटर्न में मेहनत ही करना ही पड़ेगा। साथ ही आपको टाइपिंग ही एक एक घंटे टाइपिंग की भी प्रैक्टिस करते रहिएगा। तो चलिए बात करते हैं आपका क्वेश्चन क्या बोल रहा है। सो क्वेश्चन का लेवल तो बढ़िया रहेगा दोस्तों, ये तो देखने को मिलेगा ही। जैसे कि एक पर्स को दस परसेंट के लाभ के साथ नाइन्टी नाइन रुपये में बेचा जाता है, तो यदि इसे सेवेंटी टू रुपये में बेचा जाता है तो लाभ या हानि का percentage क्या होगा। सो मैंने इस इस प्रकार के क्वेश्चन पिछली वीडियो में बताया है, तो आप ट्राई करना यार पहले करने का, फिर वीडियो को आगे कोशिश करना। इसमें एक ऑप्शन मिट गया है, तो इसमें एक ऑप्शन लिख देना, फोर फोर्थ ऑप्शन एक यहाँ आप लिख देना थर्टी परसेंट, ठीक है। तो क्या बोल रहा है कि दस परसेंट लाभ के साथ नाइन्टी नाइन रुपये में बेचा जाता है। अब दोस्तों जैसे नाइन्टी नाइन रुपये में बेचा जाता है, यदि इसे सेवेंटी टू रुपये में बेचा जाए तो कितना लाभ हो रहा है। यहाँ भी एस पी मालूम है और इस एस पी में बेचना है, तो भाई अगर आपको एस पी में बेचना है तो पहले तो सी पी फाइंड आउट करना है, है ना, तब तो पता चलेगा कितना सी पी से अधिक ये एस पी है या कम है, तब ना हमें पता चलेगा लाभ या हानि होंगे। जैसे कि इंग्लिश में वो क्या, इंग्लिश में आप पढ़ सकते हो कि a purse was sold for ninety nine with a profit of ten percent, if it was sold for rupees seventy two then what would would be the percentage of the profit या लॉस। Profit percentage होगा कि लॉस परसेंट होगा, तो आप अपने हिसाब से क्वेश्चन को पढ़ लेना। तो पहले क्वेश्चन क्या बोल रहा है, दस परसेंट क्या हो रहा है, Profit हो रहा है। तो दस परसेंट का Profit मतलब होता है दस परसेंट की फ्रैक्शन कितना हो जाता है, वन बाई टेन। और हमें एस पी कितना दिया है स्टार्टिंग में दोस्तों, एस पी हमें दिया है नाइन्टी नाइन रुपीज़, ठीक है।
और हमने स्टार्टिंग में जब Profit & Loss स्टार्ट किया था तो अगर ये दस परसेंट Profit दिया है तो अगर इसका फ्रैक्शन करेंगे तो ये होगा, तो ये नीचे वाली वैल्यू सीपी होती है और ये जो होता है तो प्लस ये क्या ऊपर वाली जो होगी ये तो अगर Profit होगा तो हम Profit मानेंगे, अगर लॉस होगा तो लॉस मानेंगे, है ना। और नीचे वाले सीपी ही क्यों होता है, क्योंकि हमेशा Profit & Loss किस पर निकलता है, किसका बेस पर निकलता है, सीपी पर। सो हम फ्रैक्शन में नीचे वाली वैल्यू को क्या मानते हैं, सीपी मानते हैं। और यहाँ पर जैसे दस परसेंट का Profit हो रहा है तो दस परसेंट का Profit मतलब एक का Profit हो रहा है। और एसपी क्या होता है, एसपी क्या होता है कि सीपी में जितना Profit हो रहा है उसको जोड़ दोगे तो वही होता है एसपी। तो इस percentage के हिसाब से हमारा एसपी कितना है, नाइन्टी नाइन रुपये, है ना। अब हमें सीपी की वैल्यू पता चल जाएगी, क्योंकि नौ की वैल्यू कितनी दी है दोस्तों, नौ की वैल्यू कितनी दी है, नाइन्टी नाइन रुपये, मतलब ग्यारह गुना दी है ना, इलेवन टाइम दी है नौ की वैल्यू। सॉरी दोस्तों, यहाँ पर एसपी कितना हो जाएगा, इलेवन हो जाएगा, क्योंकि मैं तो माइनस कर दिया, यहाँ पर ग्यारह हो जाएगा। और ग्यारह की वैल्यू कितनी थी, नाइन्टी नाइन, मतलब नौ वैल्यू हो जाएगी, तो दस की वैल्यू कितनी हो जाएगी, नब्बे रुपये। <coughs> तो सीपी कितना हो गया, नाइन्टी रुपये। ये समझ में आ गया होगा, क्योंकि ग्यारह सीपी दिया है और सीपी ग्यारह की वैल्यू कितनी दी है, निन्ना-, निन्यानवे, नौ गुना है, तो ये भी नौ गुना हो जाएगा, मतलब नब्बे रुपये। अब हमें पूछ रहा है कि अगर उसे सीपी पता चल गया, अब हमें पूछा कि अगर सेवेंटी टू रुपये में बेचा जाता है तो उसका लाभ या हानि परसेंट क्या होगा, कितने में। अब एसपी कितना बोल रहा है कि सेवेंटी टू रुपये में बेचा जाता है तो उसका लाभ या हानि क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ सिंपल से अगर क-, देखो नब्बे रुपये में खरीद रहा है और बेच कितने में रहा है, बहत्तर रुपये में, तो बेसिकली हमें यहाँ पे लॉस ही होगा, है ना। तो कितना हो रहा है, कितने रुपए घाटे में कर रहा है, अट्ठारह रुपये। सीपी कितना है, नाइन्टी रुपये, इंटू हंड्रेड करोगे तो अट्ठारह पंचे नब्बे और पाँच से काटोगे तो बीस, तो बीस परसेंट लॉस, जो कि आपका ऑप्शन नंबर थर्ड होगा। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से समझ में आया। दोस्तों इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत ही बनते हैं एग्जाम में, सो, आ, इस, इसलिए मैं ट्राई करता हूँ कि हर एक वीडियो में एक दो क्वेश्चन इस पैटर्न का ज़रूर रखूँ। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। <clears throat> नेक्स्ट अपन का क्वेश्चन है कि एक इलेक्शन हो रहा है जिसमें दो, आप अगर इंग्लिश मीडियम है तो आप इंग्लिश में क्वेश्चन पढ़ लेना यार, क्योंकि इतना टाइम रहता नहीं कि मैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में पढ़ूँगा तो थोड़ा टाइम टेकन ज़्यादा हो जाएगा। तो सो आप अपने हिसाब से क्वेश्चन पढ़ लेना, है ना, क्योंकि मैं रिकॉर्डेड वीडियो बनाता हूँ तो टाइम अगर ज़्यादा लगेगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी और आप लोग का भी टाइम जाएगा। सो मैं एक लैंग्वेज में क्वेश्चन पढ़ूँगा, अगर आप इंग्लिश मीडियम में हैं तो आप इंग्लिश से क्वेश्चन रीड कर लेना। इसीलिए मैंने इंग्लिश और हिंदी दोनों में कोशिश की है क्वेश्चन को लाने की। सो बोल रहा है कि एक इलेक्शन हो रहा है जिसमें दो, अ, प्रत्याशी मतलब, अ, दो कैंडिडेट हैं मैदान में, और विजेता को कुल मतों का 48% मत मिले और जो उसका प्रतिद्वंदी है मतलब जो उसके अपोजिट में है उसको 34% इलेक्ट मत मिले, और वह एक इक्कीस हज़ार मतों से चुनाव हार गया। जो हारा चुनाव तो कितने मतों से हारा? इक्कीस हज़ार चुनाव से। और शेष मत जो अभी मत जो वोटर्स थे वो कुछ वोटर क्या हो गए, जो बचे हुए थे वो इनवैलिड हो गए किसी कारणवश। तो हमें कुल मतों की संख्या जाँच करना है। कुल मतों मतलब हम जितना मानेंगे तो हम इसको कैसे करेंगे क्वेश्चन, हम मान लेते हैं कि टोटल जो मत हैं, टोटल जो मत है कितना है, हंड्रेड है, क्योंकि हंड्रेड से लेंगे तो हमारा कैलकुलेशन ज़्यादा नहीं होगा। सो बोल रहा है कि जो विनर है और एक लॉस है, लो लूजर मतलब जो हार गया तो हमको उसको एल से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो अगर विनर को कितना मिल रहा है, सौ का अगर फोर्टी एट परसेंट निकालोगे तो फोर्टी एट इसको मिल रहा है और थर्टी फोर जो लूजर है उसको मिल रहा है। और अगर आप इनको ऐड करोगे तो और इनवैलिड कितना हो गया दोस्तों, आप इसको ऐड करोगे तो आठ चार बारह चार तीन सात आठ मतलब एट्टी टू तो हो गया टोटल ये, और मतलब इतने इलेक्शन में सही सही वोट पड़े। और अठारह जो वोटर, अठारह जो वोट थे वो इनवैलिड हो गए सौ में से। और बोला है कि जो इनके बीच का डिफरेंस है ना जीत और हार का, वो क्वेश्चन के हिसाब से कितने रुपए, सॉरी कितने का है, इक्कीस हज़ार का है। और अपन के इस जो अपन वैल्यू लिए हैं इसके हिसाब से कितने का है, चौदह का है, फोर्टीन का है। और फोर्टीन की वैल्यू कितनी दी है दोस्तों, इक्कीस हज़ार। ये इक्कीस हज़ार फोर्टीन की वैल्यू दी है और हमें निकालना कितने की है, क्योंकि टोटल मत मत निकालना है ना, और टोटल कितना हमने माना है हंड्रेड, तो मल्टीप्लाई कर दोगे आप हंड्रेड से। आप इसको कैंसिल करोगे, हम सात से सीधे काटेंगे तो कितना होगा, सात दूनी चौदह और सात त्रिक इक्कीस, तीन बार में जाएगा और ये तीन जीरो बचा रहेगा, और पाँच से काटोगे तो पचास बार में, तो कितना हो जाएगा, पाँच तिहाई पंद्रह, मतलब एक लाख पचास हज़ार। ऑप्शन नंबर जो है तो आपका सेकंड राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। एक वस्तु को अगर छः सौ तीस रुपये में बेचने पर साढ़े बारह परसेंट, देखो ये फ्रैक्शन आ गया दोस्तों, ये S S C G D का क्वेश्चन है, उसमें इस लेवल के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं फ्रैक्शन मतलब ये डेसिमल में। एक वस्तु को छः सौ तीस रुपये में बेचने पर साढ़े बारह परसेंट का लॉस। अब जैसे अगर किसी को मालूम है तो कर जाएगा, और जिसको भाई अगर फ्रैक्शन मालूम ही नहीं है तो इस कैलकुलेशन में उस पर डेसिमल देख के उसकी जो है तो हालत ख़राब हो जाएगी, है ना। अगर इसको नॉर्मल वे में सॉल्व करने पर जाओगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। सो इसीलिए मैं आप लोग को ज़्यादा इंसिस्ट करता हूँ, ज़्यादा दबाव डालता हूँ कि आप लोग क्या करो कि वो फ्रैक्शन याद कर लो, बहुत ही काम की चीज़ है, है ना। बाकी मैं जो पढ़ा रहा हूँ तो आप सीख ही जाएंगे कैसे यूज करना है। कि एक वस्तु को छः सौ तीस रुपये में आप बेचने पर साढ़े बारह परसेंट की लॉस होता है, यदि उसे आठ सौ चालीस रुपये में बेचा जाए तो उसका लाभ या हानि परसेंट। देखो दोस्तों क्या बोल रहा है कि दोस्तों ऐसा क्वेश्चन भर भर के पूछता है एग्जाम में, है ना। जब मैंने भी एग्जाम दिया था सितंबर में S C M, C R P F S C M का, कंपनसेट बेस पर, तो उसमें भी यही लगभग जब मेरे में फिफ्टी क्वेश्चन मैथ के थे तो Profit & Loss के इसी टाइप के दो क्वेश्चन थे, ऐसे ही दे दिया था वैल्यू, पूछता था कि लाभ या हानि परसेंट क्या होगा। सो यार क्वेश्चन इस प्रकार के बहुत ही ट्रेंडिंग क्वेश्चन रहते हैं, तो आपको ज़रूर ऐसे क्वेश्चन अच्छी तरह से प्रैक्टिस करके जाना चाहिए। बाकी मैं तो करा दूँगा यार, और बाकी अपनी तरफ से भी ट्राई करिए। क्या बोल रहा है कि एक वस्तु को छः सौ तीस रुपये में बेचने पर, छः सौ तीस में रुपये में बेच रहा है, मतलब क्या दिया है आपको, एस पी दिया है। सिंपल सी बात, क्या दिया है, एस पी कितना दिया है, छः सौ तीस रुपये, ठीक है। अब आगे देखते हैं क्या बोल रहा है, साढ़े बारह परसेंट का लॉस हो रहा है। अब साढ़े बारह परसेंट की हमने फ्रैक्शन वैल्यू क्या पढ़ी थी दोस्तों, आपको याद ही होगा, जैसे कि मैंने बताया था कि साढ़े बारह परसेंट का क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है वन बाई एट, तो I hope आप लोग को याद होगा। तो साढ़े बारह परसेंट का वन बाई एट होगा। अब क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है ना, तो हम इसको क्या मानेंगे, सी पी माइनस एक का लॉस हो रहा है, तो एस पी कितना हो जाएगा, सेवन इस हिसाब से। और एस पी अपन का कितना दिया है, छः सौ तीस, तो छः सौ तीस किसकी वैल्यू है, सात की, और सी पी कितना है, आठ, तो आठ की वैल्यू निकालना है, तो सात नवा तिरसठ, अब इसको मल्टीप्लाई करोगे तो नौ आठ बहत्तर, सात सौ बीस रुपये आपका क्या हो रहा है, सी पी हो रहा है। ठीक है दोस्तों, रुकिए एक मिनट, मैं इसको थोड़ा इरेज कर लेता हूँ। आपका सी पी पता चल गया ना दोस्तों, वो कितना हो गया, सात सौ बीस रुपये। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि क्या बोल रहा है कि अगर उसको हम आठ सौ चालीस रुपये में बेचें तो कितना, अब बोल रहा है कि आठ सौ, अब एस पी कितना हो गया, आठ सौ चालीस रुपये, सी पी तो सात सौ बीस है, अब एस पी आठ सौ चालीस है। सिंपल सी बात है, आपको क्या होगा, Profit होगा। Profit कितने रुपए का होगा दोस्तों, अगर आप इसको माइनस करोगे तो एक सौ बीस रुपये का Profit होगा। किस पर Profit होगा, सात सौ बीस में, और इंटू कर दोगे हंड्रेड परसेंट, जीरो से जीरो, बारह कम बारह, बारह छः बहत्तर। और देखो तो दोस्तों एक बटे छः आ गया इंटू हंड्रेड, एक बटे छः अगर फ्रैक्शन है तो percentage में क्या हो जाता है, सोलह सही दो बटे तीन परसेंट। ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा। सो दोस्तों ये क्वेश्चन आप देख रहे हो फ्रैक्शन का, इसमें दो दो फ्रैक्शन का यूज हुआ है। सो नेक्स्ट बात करते हैं, तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है दोस्तों कि एक दुकानदार छः हज़ार रुपये में एक वस्तु खरीदता है, ठीक है, और वह चालीस परसेंट वस्तुओं को आठ परसेंट के लाभ पर बेच देता है और कुछ वस्तुओं को चालीस परसेंट के इतने और शेष वस्तुओं को उनका नहीं पता है। और जो पूरे, अगर पूरा लेन देन होता है तो उसमें ट्वेंटी फाइव परसेंट का Profit होता है। तो जो रिमेनिंग वस्तु थे, साठ परसेंट वस्तुएँ थी, तो उसे कितने परसेंट लाभ पर बेचे कि उसे टोटल ट्वेंटी फाइव परसेंट। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, और इस, और ये आपका जो है तो क्वेश्चन आपका पेपर में आना ही आना है, है ना। तो ऐसे क्वेश्चन की प्रैक्टिस यार आप ज़रूर करके जाइए, क्योंकि ये पिछले वीडियो में मैं, मैं एक क्वेश्चन ऐसा कराया था, एक दो क्वेश्चन ऐसा कराया था। सो आप पहले से ट्राई करना करने की और फिर वीडियो को आगे बढ़ाना।
वीडियो पॉज करो, फिर क्वेश्चन ट्राई करने की कोशिश करना दोस्तों। जैसे क्या बोल रहा है, मैं इस वैल्यू का यूज ही नहीं करूँगा क्योंकि हमें तो percentage निकालना है, तो अपन छः हज़ार रुपये का यूज ही नहीं करेंगे, है ना। ये आपको क्वेश्चन लेंथी करने के लिए ऐसा दे देता है। जैसे कि वह चालीस परसेंट वस्तुओं को कितनी आर्टिकल हो गई, एक आर्टिकल कितना हो गई चालीस परसेंट, तो रिमेनिंग कितना हुआ, रिमेनिंग हुआ साठ परसेंट। ये किसका रेशियो है, आर्टिकल का, ये आर्टिकल percentage से percentage कटा, percentage से परसेंट, इसको रेशियो में कन्वर्ट कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, टू रेशियो थ्री हो गया, है ना। क्या बोल रहा है कि चालीस परसेंट वस्तुओं के जो चालीस परसेंट वाली वस्तु थी इसे आठ परसेंट किस पर बेच रहा है, Profit पर। आठ परसेंट Profit मतलब मैंने प्लस लगा दिया। और जो टोटल हो रहा है ना, टोटल ट्वेंटी फाइव परसेंट का Profit हो रहा है, ट्वेंटी फाइव परसेंट का Profit. तो ये जो तीन वस्तु है इसको कितने Profit पर बेचे, मान लेते हैं कि एक्स परसेंट पर बेचेगा तो टोटल लाभ जो है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट। देखो दोस्तों, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, अगर आप इसको, अगर आप कहीं मॉक दे रहे हो, बाकी कहीं इसका सोल्यूशन देखोगे तो बहुत ही लंबे होंगे। बाकी जो मैं मेथड करा रहा हूँ देख रहे हो आप कितने आसानी तरीके से आप कर सकते हो। तो अगर आप टोटल कितना है, तीन दो पाँच वस्तुएं हैं, पाँच पर कितना है पच्चीस परसेंट। अगर पच्चीस को पाँच से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आना चाहिए, एक सौ पच्चीस आना चाहिए। कितना आना चाहिए, एक सौ पच्चीस आना चाहिए। <clears throat> अभी अपना बच कितना रहा है, ये तो हो गया आठ दूनी सोलह, यहाँ तो सोलह कंप्लीट हो गया, और बच कितना रहा है सोलह, एक सौ पच्चीस आना चाहिए, बच हो गया सोलह, तो अभी कितना चाहिए अपन को, एक सौ नौ और चाहिए, तो एक सौ नौ आना चाहिए। जैसे यहाँ सोलह आ गया, अगर इसको फिर से अगर अपन Profit में कन्वर्ट करते हैं तो टू से डिवाइड करेंगे ना, तब ना दो आठ आएगा। सो एक सौ नौ तो आ रहा है, लेकिन हमें एक्स की वैल्यू चाहिए, तो एक्स की वैल्यू कैसे होगी, अगर आप थ्री से इसे मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि कितना Profit होगा। अगर आप इसे करोगे तो कितनी बार में जाएगा, तीन त्रिका नौ और एक कैरी, तीन छः अठारह, छत्तीस पॉइंट कुछ होगा। छत्तीस पॉइंट कौन सा ऑप्शन है, ऑप्शन दोस्तों option number fourth right answer हो जाएगा। आई होप क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि एक दोलन कुर्सी को दस परसेंट के लाभ पर बेचा गया, यदि इसे अस्सी रुपये अधिक पर बेचा जाता तो लाभ पंद्रह परसेंट होता है। तो कुर्सी का हमें क्या निकालना है, क्रय मूल्य में सीपी निकालना है। एक दोलन कुर्सी है, मान लेते हैं सीपी हंड्रेड रुपये है, पहले कितना दस परसेंट में बेचा जा रहा है तो कितना हो जाएगा, एसपी कितना हो जाएगा, एक सौ दस रुपये हो जाएगा। फिर उसे अगर अस्सी रुपये अधिक पर बेचा जाए तो लाभ कितना हो रहा है, सीपी हंड्रेड ही है, एक सौ पंद्रह हो रहा है, है ना। तो एसपी कितना हो गया, एक सौ पंद्रह हो गया, सौ का देखो दोस्तों कैसे हुआ, सौ का पंद्रह परसेंट लाभ होगा तो पंद्रह रुपये होगा, और, और लाभ में सीपी जोड़ दोगे वही तो एसपी होगा। तो सिंपल से आप निकाल सकते हैं।
यहाँ पर 110 हो रहा है, यहाँ पर 115 एसपी हो रहा है। तो ये एसपी क्यों बढ़ा, पाँच अधिक क्यों बढ़ा? क्योंकि यहाँ पे अस्सी रुपये अधिक पर बेचा जा रहा है। तो पाँच की वैल्यू कितनी हो गई दोस्तों, अस्सी रुपये हो गई। तो एक की वैल्यू पाँच इंटू आपको क्या निकालना है, सीपी का मूल्य, और सीपी हमने कितना माना था, हंड्रेड, इंटू कर दोगे हंड्रेड, तो इसको करोगे तो कितना हो जाएगा, सोलह पंचे अस्सी और सोलह सौ रुपये। ऑप्शन नंबर थर्ड आपका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करते हैं कि एक कक्षा में साठ परसेंट छात्र लड़के हैं और शेष लड़कियां हैं। यदि चालीस परसेंट लड़के और सत्तर परसेंट लड़कियां एक परीक्षा में उत्तीर्ण हो जाते हैं, मतलब पास हो जाते हैं, और अनुत्तीर्ण यानी फेल होने वाले लड़कियों की संख्या फोर्टी टू है, तो फेल होने वाले मतलब अनुत्तीर्ण होने वाले लड़कों की संख्या क्या होगी? आप इंग्लिश से भी पढ़ सकते हो आप कि एक कक्षा में सिक्सटी परसेंट छात्र, आपको क्वेश्चन थोड़ा लेंदी लग रहा होगा क्योंकि लैंग्वेज ज़्यादा है, बाकी बहुत ही ईजी क्वेश्चन है दोस्तों, और इस प्रकार के क्वेश्चन कई बार आपसे पूछ दिए जाते हैं। तो क्या होता है कि एक कक्षा में साठ परसेंट छात्र क्या हैं, लड़के हैं, ठीक है। मैं रेशियो ले लेता हूँ, एक क्या है, मैं बॉय का रेशियो ले, ले लिया, बॉय, और एक क्या हो गई, गर्ल, मैंने जी से रिप्रेजेंट कर लिया। साठ परसेंट अगर लड़के हैं तो मान लेते हैं कि टोटल हंड्रेड हैं आपके क्लास में, और उसमें से साठ परसेंट लड़के हैं तो बची कितनी, चालीस लड़कियां होंगी, चालीस परसेंट। फिर क्या बोल रहा है कि यदि चालीस परसेंट लड़के और सत्तर परसेंट लड़का लड़के क्या होते हैं, लड़कियां क्या होती हैं, पास हो जाती है, तो साठ का लड़के कितना हो रहे हैं, चालीस परसेंट, तो साठ का चालीस परसेंट निकालोगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, ट्वेंटी फोर कितने हैं, पास हो रहे हैं, पास को मैंने पी से रिप्रेजेंट किया। और गर्ल्स कितनी हो रही हैं, सेवेंटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट, चालीस का अगर सेवेंटी परसेंट निकालोगे तो परसेंट तो निकालना तो बन ही जाएगा ना दोस्तों। जैसे चालीस का मैं सर, सर सेवेंटी परसेंट निकालना है, चालीस into seventy divide by hundred कर दोगे तो जीरो से जीरो, सात चौक अट्ठाईस, तो कितना हो जाएगा ट्वेंटी एट। ये गर्ल्स कितनी होगी, पास हो गई। अब हमें वैल्यू किसकी दी है कि अनुत्तीर्ण मतलब फेल होने वाली लड़कियों की संख्या फोर्टी टू है, और अपन के क्वेश्चन के हिसाब से कितनी फेल हो रही हैं, बारह फेल हो रही हैं, है ना। बारह की वैल्यू कितनी है, फोर्टी टू दी है, मतलब एक की वैल्यू हो जाएगी बारह, इसको कर लेंगे। और फिर पूछा क्या है कि लड़कों की संख्या कितनी है फेल होने वाली, चालीस लड़के, साठ लड़के थे, उसमें से चौबीस पास हो गए और फेल कितने हो गए, छत्तीस फेल हो गए ना, तो उन छत्तीस की आपको संख्या निकालनी है। तो क्या कर दोगे आप, छत्तीस से मल्टीप्लाई, तो बारह इंटू बारह, बारह तीन छत्तीस, तीन दूनी छः, यूनिट डिजिट आपका छः होना चाहिए। छः आपकी एक ही ऑप्शन में था, आपको पूरा कैलकुलेशन करने की भी ज़रूरत नहीं, बाकी आप इंटू करोगे तो एक सौ छब्बीस ही आएगा। सो आई होप ये क्वेश्चन भी आपको अच्छी तरह समझ में आ गया हो। सो अगर वीडियो और अच्छी लग रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना।
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि दो वस्तुएँ हैं ए और बी का सीपी दिया है कि फाइव रेशियो फोर के अनुपात में है। इन वस्तुओं को बेचते समय दुकानदार वस्तु ए पर चालीस परसेंट और वस्तु बी पर बीस परसेंट का Profit प्राप्त करता है। यदि उनके एस पी में अंतर पाँच सौ साठ रुपये है तो वस्तु ए और बी के जो टोटल एस पी का योगफल बताना है, रुपए में बताना है। ठीक है, कोई बात नहीं, अपन बताएंगे। क्या बोला है कि दो आर्टिकल हैं ए और बी, उनके सीपी का रेशियो कितना है दोस्तों, फाइव रेशियो फोर, उनकी सीपी का ये रेशियो है। बोला है कि इन वस्तुओं को बेचते समय दुकानदार वस्तु ए पर दस परसेंट, अब दस परसेंट का लाभ हो रहा है तो लाभ किस पर होगा दोस्तों, सी पर, सीपी पर ही होगा। बट अगर यहाँ आप यहाँ पाँच का और चार का पर, percentage निकालने जाओगे तो आपको क्या होगा, कैलकुलेशन क्या होगी, ज़्यादा हो जाएगी। तो आप क्या कर सकते हो, इसमें एक ज़ीरो ऐड कर दो। मैंने पिछली भी वीडियो में बताना कि आप रेशियो को अपने अनुसार क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो, उन पर कोई चेंज नहीं होगा। जैसे ज़ीरो से ज़ीरो आप कैंसिल करोगे फिर से फाइव रेशियो फोर आ जाएगा। तो अपन कैलकुलेशन को आ, मतलब आसान इजी करने के लिए ऐसा करते हैं ताकि हमें डेसिमल में वैल्यू ना फाइंड आउट करने पड़े। सो बोल रहा है कि एक वस्तु पर दस परसेंट का लाभ हो रहा है, पचास का आप दस परसेंट निकालोगे तो कितना हो जाएगा, अगर पचास का दस परसेंट निकालोगे तो पाँच हो जाएगा। तो पाँच का Profit हो रहा है, सीपी कितना है पचास, तो एसपी कितना हो जाएगा, पचपन हो जाएगा, क्योंकि एसपी बराबर क्या होता है, Profit प्लस सीपी, और लॉस हो रहा है तो सीपी माइनस लॉस हो रहा है, सिंपल सी बात है। नेक्स्ट बात कर रहा है कि बी वस्तु पर बीस परसेंट का Profit हो रहा है, चालीस का बीस परसेंट निकालोगे तो कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। आठ बीस परसेंट निकालोगे तो आठ हो जाएगा, और आठ सीपी में जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, फोर्टी एट एस पी हो जाएगा, बी का ये भी एस पी हो गया। अब हमें बोल रहा है कि इनके जो दोनों ए और बी आर्टिकल है इनके एसपी का अंतर दिया है पाँच सौ साठ रुपये, और आपके क्वेश्चन के हिसाब से कितना दिया है, पचपन और अड़तालीस में माइनस करोगे तो सेवन, सेवन डिफरेंस दिया है। सेवन की वैल्यू कितनी दी है दोस्तों, पाँच सौ साठ डिवाइड बाय सेवन कर दोगे एक की वैल्यू, और आपको निकालना कितना है दोनों एसपी का, ए और बी का एसपी कितना हम लिए हैं, पचास चालीस नब्बे, तीन टू कर दोगे नब्बे तो सात अट्ठे छप्पन, यानी अस्सी गुणे नब्बे करोगे तो नौ आठ बहत्तर होना चाहिए, तो बहत्तर सौ रुपये और दो जीरो लग जाएंगे तो बहत्तर सौ ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि ए ने एक वस्तु बी को पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचा, बी ने सी को बीस परसेंट लाभ पर बेचा, सी ने डी को पैंतालीस परसेंट हानि पर बेचा। यदि डी ने इसे तीन ती, तीन सौ तीस रुपये में ख़रीदा तो बी ने निम्नलिखित में से वस्तु को कितने रुपए में ख़रीदा। सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही बार पूछे जाते हैं क्वेश्चन। तो वही आपको ए बी सी डी के बीच में पहले उनका रेशियो निकाल लेना है। जैसे मान लेता हूँ कि ये ए हो गया, ratio B ratio C ratio D, यही चार ही वैल्यू दी है ना, तो ऐसे ठीक है। फिर बोल रहा है कि ए ने एक वस्तु को बी को पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचा, और पच्चीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होती है दोस्तों, एक बटे चार।
अगर एक कोई वस्तु चार रुपये को खरीदता है तो बी को कितना करेगा, एक का Profit लेगा तो कितने में बेचेगा, पाँच का बेचेगा, ठीक है। और नेक्स्ट बोल रहा है कि बी ने सी को बीस परसेंट के लाभ पर बेचा, ठीक है। बी ने सी को कितने पर बेचा, बीस परसेंट। बीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, पाँच हो, बीस परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू कितनी होती है, एक बटे पाँच पर। दोस्तों अगर आप यहाँ थोड़ा अगर इसको जीरो ले लोगे तो आपको आगे चल के कैलकुलेशन सही हो जाएगी। बी खरीद कितने का रहा है, पाँच का, और बेच कितने का रहा है, छः का, और एक्चुअल में पचास का खरीद रहा है और बेचेगा कितने का, प्लस वन का, तो साठ हो जाएगा। I hope आपको समझ में आ गया होगा। और नेक्स्ट पूछ बोल रहा है दोस्तों, ये दो एक मिनट दोस्तों, कि सी ने डी को कितने में बेचा, पैंतालीस परसेंट हानि गई। अब पैंतालीस परसेंट लॉस पर बेच रहा है तो पैंतालीस परसेंट का अगर फ्रैक्शन निकालोगे तो पैंतालीस डिवाइड बाई हंड्रेड करोगे तो पाँच नवा पैंतालीस और बीस, अगर बीस का खरीद रहा है और यहाँ पर नौ का लॉस हो रहा है तो बेचेगा कितने का, ग्यारह का, और वो खरीद कितने का रहा है, है ना, सीपी उसका कितना है, सिक्सटी रुपये, तो बीस की वैल्यू कितनी है, साठ है, बीस की वैल्यू कितनी है, साठ, बीस की वैल्यू है, और अपन को निकालनी कितनी है, ग्यारह की, तो बीस तिहाई साठ, ग्यारह तिहाई तैंतीस, तो कितने में बेच रहा है, थर्टी थ्री रुपये में। और ये जो रेशियो अपन को मिल गया, ये सीपी का रेशियो सबका मिल गया, ए बी सी डी का जो सी पी है उसका सबका रेशियो मिल गया। अब जो बोल रहा है वही बोलते हैं कि अगर डी ने इसे तीन सौ तीस रुपये में, और डी कितने में खरीद रहा है, तैंतीस रुपये में, तीन सौ तीस तैंतीस की वैल्यू है, और निकालना किसका है, बी ने, बी का कितना है, फिफ्टी, तो इंटू कर दोगे फिफ्टी, तो तैंतीस ग्यारह है ना, कितना हो गया, ग्यारह दस हो जाएगा ना, तैंतीस दाम तीन सौ तीस इंटू पचास करोगे तो पचास दाम पाँच सौ रुपये आप, तो option number third right answer हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि सरिता को 720 अंक प्राप्त करने की अपेक्षा थी, ठीक है, लेकिन किसी कारणवश उसे 675 अंक प्राप्त हुए, उसने अपेक्षा से पाँच परसेंट कम अंक प्राप्त किया। तो अगर उसे 90 परसेंट अंक प्राप्त करना था दोस्तों, तो उसे कितने अंक प्राप्त करने चाहिए थे? क्या बोला है कि उसे 720 अंक प्राप्त करना था, किसी ने उसे जो बोला कि सबको एक्सपेक्टेड था कि सरिता को 720 अंक प्राप्त होंगे, है ना, बट उस, उसने कितना किया, 675 ही अंक प्राप्त की, तो उसकी, उसने अपेक्षा से कितना परसेंट अंक प्राप्त किया, पाँच परसेंट प्राप्त किया। और पाँच परसेंट और अंक में कितना प्राप्त किया दोस्तों, 720 में 675 करोगे तो कितना हो जाएगा, 45। तो पाँच परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, 45। और आपको कितनी की वैल्यू निकालना है, नाइन परसेंट की, तो एक परसेंट की इसको इधर करोगे तो पाँच परसेंट हो जाएगा, एक परसेंट की हो जाएगी, और इंटू कर दोगे नाइन परसेंट, तो पाँच नवा पैंतालीस और नाइन इंटू नाइन्टी करोगे तो एट्टी वन और एक जीरो लग जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि एक विशेष शहर की जनसंख्या लगभग कितनी है? पाँच लाख है ना। यदि वार्षिक जन्म दर पाँच परसेंट और वार्षिक मृत्यु दर एक परसेंट है तो तीन वर्ष बाद शहर की जनसंख्या क्या होगी? ऐसे क्वेश्चन भी ज़्यादा पूछे जाते हैं दोस्तों कि एक शहर की जनसंख्या कितनी है दोस्तों? पाँच लाख है। यदि वार्षिक जन्म दर, वार्षिक जो एनुअल बर्थ रेट है पाँच परसेंट और एनुअल डेथ रेट है एक परसेंट, तो एक से एक वन ईयर में आपको चेंजेस कितना देखने को मिल रहा है? वन ईयर में क्या क्या हो रहा है कि पाँच परसेंट तो जन्म हो रहा है और मृत्यु कितना हो रहा है एक, तो टोटल चेंजेस कितने का मिल रहा है? फोर परसेंट वन ईयर में। वन ईयर में फोर परसेंट का चेंज मिल रहा है, तो ऐसे चेंजेस आपको कितना करना है? तीन, तीन साल करना है। तो इन क्वेश्चन करने का तरीका दो दोस्तों होता है कि पहले आप इसका जो पाँच लाख है उसका चार परसेंट निकालोगे, फिर जितना आएगा उसमें ऐड करोगे, फिर उसका चार परसेंट निकालोगे, फिर उसमें ऐड करोगे, फिर जितना आएगा उसका चार परसेंट, ऐसे तीन बार आपको करना है। बट ऐसा करोगे तो आपको ज़्यादा टाइम लग जाएगा और सही करने का तरीका यही भी है। बट मैं यहाँ देखता हूँ दोस्तों तो यहाँ पे ऑप्शन बहुत ज़्यादा है, है ना, दूर दूर दिख रहे हैं आपको ऑप्शन। यहाँ पर चार लाख चौवालीस, यहाँ पाँच लाख पंचानवे हज़ार, यहाँ पर पाँच लाख बासठ हज़ार। तो हम इसको एक ये दोस्तों सी आई के क्वेश्चन जैसे एस आई सी आई आपने अगर पढ़ा हो तो ये सी आई के जैसे होता है ना। सी आई के अगर क्वेश्चन आपने सॉल्व किया हो तो उसी प्रकार से ये सी आई की तरफ से ही सॉल्व होगा। सो क्या मैं करता हूँ कि चार परसेंट जो चेंज हो रहा है तो मैं तीन साल करना है तो टोटल ओवरऑल चेंज कितना होगा? बारह परसेंट मान बारह परसेंट होगा और कुछ और अधिक होगा चेंज। तो मैं गेस करके एलिमिनेट करके लगाता हूँ। जैसे पाँच लाख का अगर बारह परसेंट करोगे तो लगभग कितना हो जाएगा? साठ हज़ार, है ना। तो पाँच लाख साठ हज़ार से ऊपर वाली वैल्यू होगी और ज़्यादा नहीं होगी, है ना। ये पंचानवे नहीं होता, पाँच लाख बासठ हज़ार, यही नज़दीक ऑप्शन दिख रहा है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट हो जाएगा, बाकी ये तो कम ही है। तो आप ऐसे ऑप्शन को एलिमिनेट भी कर सकते हैं। सो आई होप आप लोग को वीडियो पसंद आओगी। और इस ये जो आज की पीडीएफ है दोस्तों, ये क्वेश्चन की पीडीएफ मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करा दूंगा। अगर आप टेलीग्राम चैनल पर नहीं ऐड हो तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा, आप वहां से ऐड हो सकते हो। वहां पर मैं कई इंपॉर्टेंट जैसे हिंदी की नोट्स हो गए हैं ना वगैरह शेयर करता रहूँ रहता हूँ, तो आप वहाँ पर ज़रूर ऐड रहिए। और दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर देना यार, कमेंट में बताना कि आपको कैसी लगी वीडियो, ताकि मुझे भी कुछ मोटिवेशन मिले आप लोग को पढ़ाने के लिए। सो दोस्तों ऐसे वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, आप सभी को जय हिंद।